पंजाब से जोगिता, जो हिंदी भाषा में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के योगदान पर अपने विचार प्रस्तुत करेंगी।
मैं उस भारत से आती हूँ जहाँ एक युवा वकालत त्याग राष्ट्र के लिए त्यागी बन जाता है। वो विदेशों में जाकर भारतीय संस्कृति, वेशभूषा और खादी ही अपनाता है, जिसकी बुद्धि ज्ञान तो बलवान है, मगर वह खुद धरती जैसा धैर्यवान है। सदन में उपस्थित सभी को आप मेरी ओर से प्यार भरी नमस्कार और सत श्री अकाल। मैं पंजाब के डिस्ट्रिक्ट गुरदासपुर और भारत के अंतिम कस्बे डेरा बाबा नानक से आई हूँ और आप सभी की अनुमति से आज मैं हमारे भारत के प्रथम राष्ट्रपति जी के बारे में अपने विचार प्रकट करूंगी। कौन नहीं जानता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के योगदानों को। जब जब हिंदू कोड बिल की बात चलेगी, सोमनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण की बात चलेगी, भारत के प्रथम राष्ट्रपति जी की बात चलेगी, भारत के प्रथम कृषि एवं खाद्य मंत्री की बात चलेगी, आधा वेतन लेने वाले हमारे राष्ट्रपति जी की बात चलेगी, चंपारण आंदोलन की बात चलेगी, हमारे संविधान की बात चलेगी, तब तब हम सबके मन में एक प्यारी सी तस्वीर बनेगी। वो तस्वीर होगी हमारे भारत के प्रथम राष्ट्रपति जी की। अगर उनके व्यक्तित्व की बात करें तो सरलता, सहजता, गंभीरता, दृढ़ता, मान्यवर मुझे लगता है कि ये ऐसे शब्द हैं जिनमें उनके व्यक्तित्व का निचोड़ मिलता है। बर्मा में जाके किसानों को शोषण मुक्त करवाना हो, चाहे किसानों के लिए मुफ्त में कानूनी सहायता प्रदान करना हो, अपने भारतीय संस्कृति, भाषा के अस्तित्व को कायम रखना हो। बारह वर्ष वो राष्ट्रपति के पद पर रहे और विभिन्न देशों में भारत की प्रजातंत्र शासन की जड़ों को मजबूत किया। हमारे प्रथम राष्ट्रपति जी ने कला से लेके कृषि तक, आध्यात्मिकता से लेके राजनीति तक, राष्ट्र एकता से लेके राष्ट्र अखंडता तक, राष्ट्र त्याग और नैतिकता तक अपना पूरा योगदान दिया। और आज ये मैं गर्व के साथ कह सकती हूँ कि हमारे भारत के जड़ों को ना ही कभी कोई भूतकाल में हिला पाया था और ना ही कभी कोई भविष्य में हिला पाएगा। हमारा सबका प्यारा भारत ऐसे ही आगे बढ़ता चला जाएगा। हमारे प्रथम राष्ट्रपति जी ने हमें ये संदेश भी दिया कि सादा जीवन उच्च विचार अपनाकर भी हम अपनी जिंदगी के लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। और हम सभी युवा अगर हम अपने ज़िंदगी के लक्ष्य को प्राप्त करते हैं और ज़िंदगी के लक्ष्य की प्राप्ति के बाद हम कैसे राष्ट्र की सेवा कर सकते हैं। अंत में मैं दो पंक्तियां हम सभी हिंदुस्तान वासियों के नाम करना चाहूँगी। क्या पूछते हो ज़माने को हमारी कहानी, क्या पूछते हो ज़माने को हमारी कहानी, हमारी तो बस एक पहचान है, हम हैं हिंदुस्तानी, हम हैं हिंदुस्तानी। कोटि कोटि धन्यवाद। भारत माता की जय। धन्यवाद।